Hello beauties, welcome back to my channel self care habit. अगर आप भी मेरी तरह skincare haircare में इंटरेस्टेड हैं एंड खुद से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो मेरे इस channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी फैमिली का एक हिस्सा बन जाएं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे minimalist का ALPHA ARBUTIN SERUM के बारे में। इस सीरम को मैंने लगभग एक साल इस्तेमाल किया है एंड इसका अच्छा खासा मेरे पास experience है। बस सीरम ले लेना, लगा लेना बहुत बड़ी बात नहीं है। मेरा एक साल का experience आपके बहुत काम आने वाला है, तो मेक श्योर वीडियो को पूरा देखें। तो ALPHA ARBUTIN होता क्या है, अगर ये बताने लगूँ तो ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैंने सोचा इसका वीडियो मैं पहले ही बना लेती हूँ। तो इसका वीडियो मैंने पहले ही बना लिया है, आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं, बट इस वीडियो में उतना ज़्यादा मैं बताऊँगी नहीं, बस इन शॉर्ट आपको बता देती हूँ। ALPHA ARBUTIN एक इंग्रेडिएंट होता है जो हमारे स्किन को ब्राइट करता है एंड हमारे स्किन के डार्क स्पॉट को भी वो कम करता है। वो करता कैसे है, मेलेनिन के प्रोडक्शन को कम कर देता है। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि मेलेनिन हमारे स्किन को सन डैमेज से बचाता है, तो जब मेलेनिन होगा नहीं तो उसका काम कौन करेगा, तो उसका काम तो हमें ही करना पड़ेगा। तो आप अगर ये product ले रहे हैं तो उसके साथ सनस्क्रीन ज़रूर लें। अगर आप सनस्क्रीन नहीं है आपके पास और आप नहीं ले रहे तो इस product को भूल जाएं। बिना सनस्क्रीन के आपको ये product बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। और साथ ही साथ आप अपने स्किन को सनलाइट से अच्छे से प्रोटेक्ट करें, स्कार्फ लगा के बाहर जाएं, कम से कम धूप में जाने की कोशिश करें एंड जा भी रहे हैं तो सनस्क्रीन का री एप्लीकेशन हर तीन से चार घंटे में ज़रूर करें। आप इस product की प्राइस की बात करें तो उसकी प्राइस 549 फॉर 30 एम एल product है। टेक्सचर इसका बहुत ही लाइट है। लाइट वेट होने के साथ साथ रनिंग कंसिस्टेंसी भी है, ये आपकी स्किन भी ईजिली ऑब्जर्व हो जाएगा और ये कोई स्टिकी भी नहीं है। तो बहुत ही अच्छा product मुझे लगा है टेक्सचर वाइज। एंड अब चलिए बात करते हैं इसे लगाना कैसे है। तो आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद डैम्प ही हो तो उसके बाद ये सीरम आपको वन से टू ड्रॉप अपने स्किन में लगाना है। और आपको इसका इफ़ेक्ट एक दो मंथ में नहीं, तीन चार मंथ का वेट करें तब आपको इसका रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। और आप इस किस एज में से यूज़ कर सकते हो, तो अगर आप ट्वेंटी प्लस हैं तो आप बिल्कुल इस product को यूज़ कर सकते हैं। एंड इसे बोला तो गया है कि सुबह और शाम दोनों वक्त लगाने को, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप बस इसे रात में ही यूज़ करें, क्योंकि जब मैंने इसे सुबह में यूज़ किया था ना तो मैं कॉलेज जाती हूँ, अगर आप घर पे हो तो यूज़ कर सकते हो, कॉलेज जाती हूँ तो मेरा स्किन लाल हो गया था, उसके बाद मैं बहुत डर गई थी, तो उसके बाद से मैंने रात में यूज़ करना शुरू किया एंड सुबह में यूज़ करना बंद कर दिया। अब चलिए मैं अपने एक साल का experience आपको दिखाती हूँ। तो ये पिछले साल नवंबर में मैंने ये product लिया था। डार्क स्पॉट थे, पिंपल नहीं थे एंड पाँच दिन में इसने जो चमत्कार किया वो आपके सामने। पर्जिंग स्टार्ट हो गया एंड मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, यार पर्जिंग जल्दी जाता नहीं आता है तो।
अगर आप बिगनर है, सेंसिटिव स्किन है तो पर्जिंग आपको होना ही है, तो होना नहीं होगा तो आप बहुत लकी हैं। तो इस पर्जिंग के कारण जो मेरी स्किन की बैंड बजी वो आप देखते चले जा रहे हैं। तो मेरी एक बहुत गंदी आदत है, अगर मैं स्किन पे कुछ पिंपल विम्पल टाइप रहे ना तो उसको खोद खाद के और दाग कर देती हूँ, इसकी वजह से बहुत दाग पड़ गया। बट तेरह जून को इतना टाइम बाद मेरी स्किन फाइनली क्रिस्टल क्लियर हो गई। मुझे बहुत प्यारा हो गया अपनी स्किन से, मेरी स्किन ग्लो कर रही थी, आप देख सकते हो। मतलब बहुत टाइम लगा लेकिन फाइनली रिजल्ट मिल गया। एंड 21 जुलाई को मेरा पिक देख सकते हैं, विदाउट मेकअप है, कोई फ़िल्टर नहीं है। एंड मुझे अपनी स्किन से प्यार हो गया था, जो इंसान का एक ड्रीम स्किन होता है ना वो मुझे मिल गया था। बट अब अल्फ़ा आर्बुटिन ख़त्म हो चुके हैं और मेरी जो गंदी हैबिट है वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई है। मुझे अभी भी अगर कोई पिंपल आ जाता है ना तो उसका पस निकालने के लिए मुझे उस टाइम दिमाग काम नहीं करता, मैं जब तक उसको निकालूंगी नहीं तब तक शांति नहीं मिलेगी। इस उसकी वजह से ना मेरी स्किन पे दोबारा से डार्क स्पॉट आ चुके हैं। तो अभी कोई सेल वेल चल नहीं रही कि मैं अल्फ़ा आर्बुटिन लूँगी, बट जब भी चलेगी तो मैं ज़रूर लूँगी। अब जो भी है मेरे पास उसी जुगाड़ से जो भी डार्क स्पॉट अभी आए हैं, अभी का मैंने रिसेंट पिक डाल दिया, आप देख सकते हैं, उससे मैं उसको ख़त्म करूँगी। अब देखते हैं इस बार मैं कैसे अपने डार्क स्पॉट से लड़ती हूँ और अपनी ये गंदी हैबिट ख़त्म करती हूँ। अगर आपको भी ऐसी कोई गंदी हैबिट है तो प्लीज़ ये बिल्कुल मत करें, बहुत टाइम लगता है इसे जाने में, बहुत मेहनत लगती है। अब मैं आपको कुछ टिप्स बताती हूँ। अगर आपके डार्क स्पॉट हल्के फुल्के हैं ना तो इस प्रोडक्ट को ट्राई मत करें, क्योंकि पर्जिंग के चक्कर में स्किन को बहुत कुछ झेलना पड़ता है और बहुत कुछ टाइम बर्बाद होता है। अगर आपको मेरी जैसे हैबिट हो तो पर्जिंग होगी, और पर्जिंग ऐसा कुछ नहीं होता है, वो बम निकलते हैं उसके बाद वो ब्लैक हेड में कन्वर्ट हो जाता है, और ब्लैक हेड निकालने की मेरी तो बीमारी है। तो कोशिश करें कि आप आ, कम स्पॉट है तो लें, ज़्यादा नहीं लें, अगर ज़्यादा है तो लें। एंड दूसरी बात है कि इसे रात में ही यूज़ करना है, सनस्क्रीन लगाना है। इसके बाद इसमें हाइलूरोनिक एसिड है तो आपको इसको लगाने के बाद मॉइस्चराइज़र ज़रूर से ही अप्लाई करना है। और सुबह में सनस्क्रीन लगाना है, सुबह में आप बिल्कुल यूज़ मत करें। और अपने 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 स्किन पे ज़्यादा ताम झाम मत करें। एक ही इसके साथ बहुत सारा प्रोडक्ट को लेयर अप कर सकते हैं, बट इतना इतना स्किन को कंफ्यूज ना करें कि वो क्या लगा रहे हैं नहीं लगा रहे हैं। पहले इसी से स्टार्ट करें, एक पे फोकस करें, एक जितना कम सामान रहेगा, जितना कम इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे उतना ही आपकी स्किन अच्छी रहेगी। तो एक से ही स्टार्ट करें एंड ये आपको रिजल्ट पक्का देगा। मैं एक दो मंथ नहीं बोलूँगी, ये आपको तब तक यूज़ करना है जब तक इसकी बॉटल ख़त्म ना हो जाए। जब इसकी बॉटल ख़त्म हो जाएगी तो आपको रिज़ल्ट पक्का मिलेगा। आपको पहले दिन से आप भी अपनी पिक लें और अपनी पिक को ये बॉटल ख़त्म होने के बाद देखिए आपको खुशी जो मिलेगी, आपको भी बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कोई भी सवाल रह गया हो तो वो ज़रूर पूछें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना फिर से मत भूलें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, अपने अच्छा सा ख्याल ज़रूर रखिए।